हलो फ्रेंड्स आज हम सुनेंगे बिल्ली बच गई की कहानी डोलू मोलू दो भाई थे दोनों कुब खेलते पड़ाई करते और कभी कभी कुब लड़ाई भी करते थे एक दिन दोनों अपने घर के पीछे खेल रहे थे वहाँ एक कमरे में बिल्ली के दो छोटे छोटे बच् अकेले थे उन्हें भूक लगी हुई थी इसलिए खुब रो रहे थे डोलू मोलू ने दोनों बिल्ली के बच्चों की आवाज सुनी और अपने दादा जी को बुला कर लाए दादा जी ने देखा दोनों बिल्ली के बच्चे भूके थे दादा जी ने उन दोनों बिल्ली क बच्चों को खाना खिलाया और एक-एक काटोरी दूद बिलाया अब बिल्ली की भूक शांत हो गई वे दोनों आपस में खेलने लगे इसे देखकर ढोलू मोलू बोले बिल्ली बच गई दादा जी ने ढोलू मोलू को शाबाशी दी नैतिक सिक्षा जो हमें मिलती है दूसरो की भलाई करने से खुशी मिलती है moral of this is short stories always try to help others it will give real pleasure thank you so much for watching this video अगर वीडियो अच्छा लागा हो दोस्तों तो प्लीज लाइक शेयर एंड कमेंट और मेरे चैनल पर जाकर के और भी वीडियो का आनन्द लेजिए जिससे कि आपको नए नए ट्रिप्स एंड आइडियास के बारे में पता चले आने वाली वीडियो आपको सबस से पहले मिल सके बैल आइकन के साथ मेरे चैनल को सबस्क्राइब करिए थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो जैहिंद